कल की करनी कल पर क्यों छोड़ दूं, मेरा वक्त आने वाला है, उसे दो पल के आलस के लिए क्यों रोक दूं। नमस्ते दोस्तों, जोहार, मैं अनिमेश सर आप सभी का Abhishek Chakraborty यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के डिमांड को देखते हुए मैं आज इस वीडियो के माध्यम से क्लास ट्वेल्थ के Political Science के top twenty exam related subjective type questions बताने वाला हूं दोस्तों, जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एकदम एग्जाम में छपने लायक क्वेश्चंस को सिलेक्ट किया गया है। तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कीजिए और जमकर अपने सारे दोस्तों के बीच शेयर करें। और जो भी बच्चे अभी तक इस चैनल से नहीं जुड़े हैं जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आगे के वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। क्योंकि अब इस वीडियो के बाद आप लोग लिए लास्ट एग्जाम है, उसके बाद सीयूईटी की तैयारी इस चैनल के माध्यम से मेरे द्वारा कराई जाएगी। तो चलिए जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और स्टार्ट करते हैं आज हम लोग टॉप ट्वेंटी सब्जेक्टिव क्वेश्चंस को। देख सकते हैं दोस्तों, सब्जेक्टिव में पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि इसमें दो नंबर के, तीन नंबर के और पांच नंबर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को सिलेक्ट किया गया है। तो पहला जो आप क्वेश्चन देख सकते हैं क्या पूछा गया, उन्नीस सौ पचहत्तर में भारत में आपातकाल की घोषणा किसने की थी? Who proclaim emergency in nineteen seventy five in India? तो याद रखिएगा उन्नीस सौ पचहत्तर में भारत में आपातकाल की घोषणा श्रीमती इंदिरा गांधी की सिफारिश पर राष्ट्रपति श्री फखरुद्दीन अली अहमद ने की थी। याद कर लीजिएगा, इंग्लिश मीडियम वाले यहां से आप देख सकते हैं, हिंदी में समझाऊंगा, इंग्लिश में भी आप लोग को प्रोवाइड किया गया है तो आप लोग यहां से देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ सकते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर टू क्या पूछा गया आप लोग देख सकते हैं कि जापान ने किन शहरों पर सॉरी जापान के किन शहरों पर परमाणु बम गिराए गए थे? तो जापान के दो शहरों पर, एक हिरोशिमा और दूसरा नागासाकी पर परमाणु बम यानी एटम बम गिराए गए थे। आगे बढ़ सकते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। क्या पूछा गया क्वेश्चन नंबर थ्री में कि दक्षिण एशिया के सबसे बड़े देश का नाम क्या है? Name the largest country of South Asia. तो इंडिया, क्या याद रखिएगा, इंडिया, ठीक है, दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा देश इंडिया है। चलिए आगे बढ़ सकते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर की ओर, ठीक है। क्वेश्चन फोर में क्या पूछा गया, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? Who gave the slogan जय जवान जय किसान? तो आप सही पता है ये जो नारा था ये प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री ने दिया था, ठीक है। आप लोग कमेंट में जरूर बताइएगा जय जवान जय किसान जय विज्ञान का नारा किसने दिया था, वो कमेंट में जरूर बताना है, ठीक है। आगे बढ़ सकते हैं हम लोग क्वेश्चन फाइव की ओर। क्या पूछा गया है कि सोवियत संघ का विघटन कब हुआ? तो सोवियत संघ का जो विघटन हुआ था ना, याद रखिएगा डिसइंटीग्रेशन हुआ था नाइनटीन नाइनटी वन में, ठीक है। आगे बढ़ सकते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या पूछा गया है, पूछा गया संपूर्ण क्रांति, ठीक है। ये संपूर्ण क्रांति बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको देख के जाना है, ठीक है। संपूर्ण क्रांति आंदोलन के साथ किस नेता का नाम जुड़ा हुआ है? तो याद रखिएगा लोकनायक जयप्रकाश नारायण का नाम जो है जुड़ा हुआ है, ठीक है। टोटल रेवोल्यूशन मूवमेंट में किनका नाम जुड़ा हुआ है? जयप्रकाश नारायण, ठीक है। जेपी आंदोलन करके जाना है, संपूर्ण क्रांति को अच्छे से देख कर जाना है। आगे बढ़ सकते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर कि बांग्लादेश को स्वतंत्रता जो है कब मिली? When did Bangladesh get freedom? ये नाइनटीन सेवेंटी वन में, ठीक है। याद रखिएगा बांग्लादेश को उन्नीस सौ इकहत्तर में स्वतंत्रता मिली थी, फ्रीडम मिली थी, ठीक है। आगे बढ़ सकते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर एट की ओर। क्या पूछा गया क्वेश्चन नंबर एट में कि संविधान का कौन सा अनुच्छेद जम्मू और कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा देता है? देता था, ठीक है, अभी नहीं, देता था।
और ये तो अब राज्य भी नहीं है, केंद्र शासित प्रदेश बन गया। तो ये कौन सा आर्टिकल जो है इसको विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त था? तो अनुच्छेद 370, आर्टिकल नंबर 370 के तहत, ठीक है। आगे बढ़ सकते हैं हम लोग क्वेश्चन नाइन की ओर। क्या पूछा गया है कि योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है, ठीक है। तो योजना आयोग का अध्यक्ष, ये अब योजना आयोग भी नहीं है, अब तो इसके जगह नाम जो चेंज होके नीति आयोग हो गया, ठीक है। तो जो योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होते थे? प्रधानमंत्री होते थे। अभी क्वेश्चन आपको चेंज करके पूछा जा सकता है कि नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होता है, तो वो भी प्रधानमंत्री होता है। चेयरमैन कौन होता है? प्राइम मिनिस्टर ही होता है, याद कर लीजिएगा। आगे बढ़ सकते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर टेन की और क्वेश्चन नंबर टेन में क्या पूछा गया है कि निशस्त्रीकरण का क्या अभिप्राय है, what is meant by disarmament. ये जो क्वेश्चन है जैक की तरफ से 2009 में 2020 में पूछा गया। ऐसे सारे के सारे क्वेश्चन जैक की तरफ से रिपीटेड क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन है 9 में और 20 में पूछा गया, निशस्त्रीकरण का क्या अभिप्राय है, तो आप लोग हिंदी में समझिए, इंग्लिश में आप लोग का आंसर प्रोवाइड किया गया। इंग्लिश मीडियम वाले जो है स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, मैं हिंदी में आप लोग को अच्छे से समझा दे रहा हूं, ठीक है। तो निशस्त्रीकरण जिसको हम लोग इंग्लिश में डिसआर्मामेंट बोलते हैं, इसका जो शाब्दिक अर्थ होता है वो होता है सभी प्रकार के शस्त्र, शस्त्र समझते हैं शस्त्रों के उत्पादन की समाप्ति है, परंतु इसका वास्तविक तथा व्यवहारिक अर्थ है विश्व शांति और सुरक्षा के लिए कुछ विशेष प्रकार के या सभी शस्त्रों के उत्पादन की कमी या समाप्ति करना, अर्थात दो या दो से अधिक राज्यों द्वारा आपसी समझौते या स्वेच्छा से अपने शस्त्रों में कमी करना, उन्हें सीमित मात्रा में रखना अथवा उनके उत्पादन को समाप्त करने का जो कदम है उसे ही निशस्त्रीकरण कहते हैं, ठीक है। मान लीजिए परमाणु बम जो है वो बहुत ही खतरनाक है, अगर इंडिया रखेगी चार और पाकिस्तान रखेगी चार, ठीक है, कोई भी एक दूसरे पर यूज कर सकता है तो भयानक इसका रिजल्ट हो सकता है। इसलिए ये इस तरह के जो शस्त्र है, इस तरह के जो हथियार है, बम है, इस सब का यूज कम से कम किया जाना ही निशस्त्रीकरण कहलाता है, ठीक है। चलिए इंग्लिश में आप लोग देख सकते हैं, इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, जो मैंने हिंदी में समझाया वही इंग्लिश में मैंने आप लोगों के लिए प्रोवाइड कर रहा हूं, ठीक है। तो इंग्लिश वाले बच्चे सभी जो है इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, जमकर शेयर कीजिएगा, सभी कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि आप लोगों के डिमांड को देखकर ही मैं ये सब्जेक्टिव टाइप वीडियोस ले आया हूं और टाइम नहीं है, ठीक है। आप क्वेश्चन नंबर 11 में आप लोग देख सकते हैं क्या पूछा गया, अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में नौ स्वतंत्र भारत के सम्मुख कौन सी तीन प्रमुख चुनौतियां थी, ठीक है। What were the three major challenges facing newly independent India in August 1947, या फिर भारत को स्वतंत्रता के समय किन चुनौतियों का सामना करना पड़ा था। देखिए भारत बहुत स्ट्रगल करने के बाद उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हुआ था, तो उनके सम्मुख, उनके सामने तीन जो प्रमुख चैलेंजेस थी, वो चुनौतियां क्या-क्या थी, चलिए एक एक करके हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो क्या लिखा गया आप लोग देख सकते हैं आंसर में कि ऐसे करके लिखना है कि जो है स्वतंत्र भारत के सामने तीन प्रमुख चुनौतियां निम्नलिखित थी। नंबर वन, सबसे बड़ी चुनौती देश को एकता के सूत्र में बांध कर रखने की थी। किसमें रखना था दोस्तों? एकता के सूत्र में, यानी यूनिटी में बना के रखना था, ठीक है, जिसमें भारतीय समाज की सारी विविधताओं के लिए स्थान हो, क्योंकि भारत में विभिन्न भाषा, विभिन्न धर्म, विभिन्न संस्कृति के लोग जो है वो मौजूद। आप सही पता है भारत जो है एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है। यहाँ भारत में हर टाइप के आपको देखने को मिलेंगे धर्म के लोग, तो सभी को समान दृष्टि से रखना, एकता के सूत्र में बंध के रखना, ये बहुत बड़ा चैलेंज था जो इंडिया को करना था।
दूसरा आप लोग देख सकते हैं कि भारत में लोकतंत्र की स्थापना की चुनौती थी, ठीक है। भारत में सबसे पहले क्या था, राजतंत्र था। उसके बाद भारत में सबसे बड़ा चुनौती हुआ राजतंत्र से लोकतंत्र की स्थापना करना, दूसरा सबसे बड़ा चुनौती था, ठीक है। डेमोक्रेसी लाना था, भारत में क्या लाना था, डेमोक्रेसी। और तीसरा आप लोग देख सकते हैं लोक कल्याणकारी समाज का विकास करना था, वेलफेयर सोसाइटी करना था, पब्लिक के लिए, लोगों की भलाई के लिए काम करना था। ये तीन प्रमुख चुनौती थी, ठीक है, नौ स्वतंत्र भारत की। आगे देख सकते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की ओर। क्वेश्चन ट्वेल्व आप लोग देख सकते हैं क्या लिखा गया है कि मंडल आयोग के किन्हीं दो सिफारिशों का वर्णन करना है। तो मंडल आयोग से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इनकी दो प्रमुख मांगे क्या क्या थी, ये भी जैक की तरफ से 2009 में 2017 में पूछा गया है। इंग्लिश वाले टेंशन मत लीजिए, इसका नीचे आपको इंग्लिश में प्रोवाइड मिल जाएगा नोट्स, ठीक है। तो मंडल आयोग जो है तो उसकी प्रमुख जो दो मांगे थी वो दो पॉइंट्स में आप लोग लिख लीजिएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अन्य पिछड़ी जातियों, ठीक है, अदर जो बैकवर्ड कास्ट होते हैं उसको ओबीसी बोलते हैं, उसको सरकारी सेवा में कम से कम 27% आरक्षण जो है रिजर्वेशन प्रोवाइड किया जाए, प्रदान किया जाए। दूसरा पॉइंट देख सकते हैं, केंद्रीय तथा राज्य सरकारों द्वारा शासित वैज्ञानिक तकनीकी तथा व्यावसायिक संस्थाओं में अन्य पिछड़ी जातियों के लिए 27% आरक्षण जो है निश्चित किया जाए। यानी ये जो मांग था 27% ओबीसी को सब चीजों में छूट दिया जाए, ठीक है। मान लीजिए कोई सरकारी सेक्टर में 100% जॉब है तो उसमें 20%, 27% किसको मिलना चाहिए, ओबीसी को मिलना चाहिए, ठीक है। और आप सही पता है मंडल आयोग के अध्यक्ष कौन थे, बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल यानी बीपी मंडल, ठीक है। चलिए इंग्लिश वाले आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर आपको नोट्स वही समझाया गया है, उसी को आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए और ये आप लोग के लिए है, ठीक है। इंग्लिश वाले कर लीजिएगा। आगे बढ़ सकते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की और क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए गठबंधन क्या है, ठीक है। तो गठबंधन देख सकते हैं कॉलिशन क्या है, तो ये जो है जैक तरफ से 2009 में, 10 में, 11 में एकदम बैक टू बैक पूछा गया है। और ये दो मार्क्स के सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गठबंधन क्या है ये सब पूछा जाता है, सिक्योरिटी सुरक्षा क्या है, इस तरह क्वेश्चंस को आपको करके जाना है, ठीक है। और एक कामराज योजना क्या है, बम्बे योजना क्या है, नीति आयोग क्या है, योजना आयोग क्या है, इस तरह क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। आशा करते हैं आप लोग तैयारी कर लिए, ठीक है, क्योंकि पांच दिन समय मिला था, आप लोग फोड़ दिए होंगे, ठीक है। और ये जो कितने जितने क्वेश्चन मैं दे रहा हूं उसको भी आप लोग देख कर जाइएगा। तो गठबंधन क्या है, जब दो या दो से अधिक पार्टियां आपसी सहमति से साझा कार्यक्रम के द्वारा आधार पर चुनाव लड़ती है तथा सरकार बनाती है तो उस प्रक्रिया को गठबंधन कहते हैं। गठबंधन समझते हैं ना, जब पति और पत्नी के बीच में शादी होता है ना तो एक गांठ बांध दिया जाता है, बांध दिया जाता है ना, तो गठबंधन हो गया, यानी पति पत्नी हो गया। उसी तरह राज्य में मान लीजिए कोई एक पार्टी सरकार बनाने में असमर्थ है तो किसी दूसरी पार्टी के साथ मिलकर दोनों चुनाव लड़ती है, जीतती है, तो उसे हम लोग कहते हैं गठबंधन, ठीक है। और कहीं कहीं तो महागठबंधन देखने को मिलती है, दो पार्टी नहीं, दो से ज्यादा पार्टी मिलकर एक साथ एक मंच पर चुनाव लड़ती है तो उसे कहते हैं महागठबंधन, ठीक है। झारखंड में देखने को मिलती है, ठीक है। झारखंड में कांग्रेस पार्टी, जेएमएम पार्टी, जो जितने पार्टी बहुत सारे मिलकर अभी झारखंड में क्या है, महागठबंधन की सरकार है। तो क्वेश्चन नंबर 14 आप लोग देख सकते हैं क्या लिखा गया, प्रिवी पर्स से आप क्या समझते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है प्रिवी पर्स, ठीक है। तो what do you mean by privy purse, देख सकते हैं बहुत बड़ा आंसर है, ठीक है, छाट के याद कीजिएगा, मैं आप लोगों को समझा देता हूं सिंपल में।
क्या लिखा गया है कि प्रिवी पर्स की पृष्ठभूमि और अर्थ, याद रखिएगा ये क्वेश्चन जो है ना दो मार्क्स के भी पूछे जा सकते हैं, तीन मार्क्स के भी पूछे जा सकते हैं और पांच मार्क्स, इसलिए इसको करके जाना है, ठीक है। तो मैं अच्छे से समझा रहा हूं, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा। प्रिवी पर्स की पृष्ठभूमि और अर्थ, जब भारत को छोड़कर अंग्रेज गए, याद कीजिएगा, ठीक है, उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत आजाद हो गया ना, तो भारत को छोड़कर जब अंग्रेज चले गए और स्वतंत्र भारत हुआ, उस समय लगभग पांच सौ पैंसठ, ये क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव के लिए इंपॉर्टेंट है, कितने रजवाड़े थे? पांच सौ पैंसठ रजवाड़े या फिर देसी रियासतें थी। देसी रियासतों का विलय भारतीय संघ में करने से सबसे पहले सरकार ने यह आश्वासन दिया, यह गारंटी दिया कि रियायतों, रियासतों के तत्कालीन शासक परिवार को निश्चित मात्रा में निजी संपदा रखने का अधिकार होगा, साथ ही सरकार की तरफ से उन्हें कुछ विशेष भत्ता भी दिया जाएगा, ठीक है। ये दोनों चीजें यानी शासक की निजी संपत्ति और भत्ता, इस बात को आधार मानकर तय की जाएगी जिस राज्य का विलय किया जाना है उसका विस्तार, राजस्व और क्षमता कितनी है। इस व्यवस्था को क्या कहा गया? प्रिवी पर्स कहा गया, ठीक है। सिंपल भाषा में मैं आप लोगों को समझा देता हूं, ठीक है। भारत में अब लोकतंत्र कायम होगा, इससे पहले भारत में राजतंत्र था, लगभग पांच सौ पैंसठ देसी रजवाड़े थे, वो लोग राज ठाट वाले थे, ऐसो आराम वाले थे, राजा घर, घराने से थे, तो उन लोगों का तो अब चला गया क्योंकि अब तो चुनाव होगी और राजा का कोई यहां पर कोई सीन होने वाला नहीं है। तो राज ठाट को बनाए रखने के लिए उन लोगों को कुछ स्पेशल सुविधा मिला, एक टाइप का पेंशन बोल सकते हैं, बैठे बैठे उन लोगों को पेंशन दिया जाएगा और जो निजी संपत्ति रख सकते हैं वही ठाट बाट वाला जीवन गुजार सकते हैं, ठीक है। ये आश्वासन दिया तभी इन लोगों का विलय हुआ। इन जो पांच सौ पैंसठ जो रजवाड़ा है तभी ना भारतीय संघ में इनका विलय हुआ। और भारतीय संघ में मिलाने के लिए सबसे बड़ा जो योगदान है वो आप सभी पता है सरदार वल्लभ भाई पटेल का है, जिन्हें आयरन मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है, लौह पुरुष के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अच्छा, अब प्रिवी पर्स तो आप लोग समझ गए, अब प्रिवी पर्स को समाप्त कौन किया आप लोग नेक्स्ट पैराग्राफ में देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पैराग्राफ में आप लोग देख सकते हैं क्या लिखा गया, सितंबर, सितंबर 1970 में, याद रखिएगा सितंबर 1970 में प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी, ठीक है, ने प्रिवी पर्स को समाप्त करने के लिए लोकसभा में एक संविधान संशोधन विधेयक पेश किया। लोकसभा में तो इसे दो तिहाई बहुमत मिल गया, पर राज्यसभा में इसके पक्ष में आवश्यक विशेष जो विशेष अधिकार था वो समाप्त कर दिया गया। फिर 15 दिसंबर 1970 को उच्चतम न्यायालय ने इस अध्यादेश को अवैध करार कर दिया, ठीक है। फिर भी इंदिरा गांधी हार नहीं मानी, परंतु इंदिरा गांधी की सरकार इस प्रिवी पर्स को खत्म करने के लिए दृढ़ संकल्प थी, खत्म करेंगे तो करेंगे। जैसे जम्मू कश्मीर में 370 धारा को खत्म करने के लिए प्रधानमंत्री जो आप सही पता नरेंद्र मोदी अड़े हुए थे और उन्हें खत्म भी किया, उसी तरह उस टाइम इंदिरा गांधी भी प्रिवी पर्स को समाप्त करने के लिए डटी थी, ठीक है। एक बार फेल होगी लेकिन फिर भी हिम्मत नहीं हारी। उन्नीस में इंदिरा सरकार को शानदार जीत हासिल हुई। फिर 1971 में जो है आप सही पता है इंदिरा गांधी की सरकार आई शानदार जीत के साथ, ठीक है। और फिर 25वें संशोधन अधिनियम द्वारा देसी रियासतों के शासकों के प्रिवी पर्स और विशेष अधिकार को समाप्त कर दिया गया। यानी अब ये देसी रियासतों को सरकार की तरफ से किसी भी टाइप की सुविधा दी नहीं जाएगी, किसी भी टाइप का पेंशन नहीं दी जाएगी। यही जो समाप्त किया है इसके पीछे जो है इंदिरा गांधी का बहुत बड़ा रोल है, ठीक है। आगे बढ़ सकते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो इंग्लिश वाले बच्चे आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ये आंसर आप लोग को इंग्लिश में दिया गया, ठीक है, कर लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 15 की ओर। क्वेश्चन 15 देख सकते हैं, ये सारे ऑपरेशन करके जाइएगा, ठीक है, और अच्छे से ये क्वेश्चन, क्योंकि क्वेश्चन नंबर 15 से लेकर क्वेश्चन नंबर 20 बैक टू बैक इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना, और यहां से इतने घूम घूम के क्वेश्चंस आते हैं, तो आप लोग भी घुमा दीजिएगा, अच्छे से कंसेप्ट को समझिएगा, ठीक है, क्योंकि आप लोगों के लिए मेहनत किया गया है ताकि आप लोग Political Science में फोड़ कर आए। तो ठीक है, तो जितने भी ऑपरेशंस है वो कहीं ना कहीं किसी युद्ध से संबंधित है, तो सारे ऑपरेशन को हम लोग बैक टू बैक क्वेश्चन नंबर 15 के साथ करते रहेंगे, ठीक है। तो पहला जो आप लोग क्वेश्चन 15 देख सकते हैं क्या पूछा गया, प्रथम खाड़ी युद्ध, इंग्लिश वाले याद रखिएगा फर्स्ट गल्फ वार, ठीक है, के चार कारणों का उल्लेख करें। ये सिंपल क्वेश्चन, ये क्वेश्चन तो आते ही रहते हैं। अच्छा सर, प्रथम खाड़ी युद्ध में किनके किनके बीच में आक्रमण हुआ था, तो याद रखिएगा अमेरिका और इराक। तो 1990 में अमेरिका ने इराक पर क्यों आक्रमण किया, या प्रथम खाड़ी युद्ध पर टिप्पणी करें। और ये जो अमेरिका इराक पर अटैक किया, इस ऑपरेशन का नाम था ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म, ठीक है। तो देख सकते हैं ना, चार प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। प्रथम खाड़ी युद्ध पे क्वेश्चन आ सकता है, या 1990 में अमेरिका ने इराक पर आक्रमण क्यों किया, या प्रथम खाड़ी युद्ध का जो है पर टिप्पणी लिखे, इसका कारण बताइए। कितने भी क्वेश्चंस पूछे, और इस युद्ध का जो मेन मोटिव है आप सही बताओ ऑपरेशन है, इस ऑपरेशन का नाम है ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म। तो ये चारों क्वेश्चन को समझिए, कोई एक क्वेश्चन भी दे देगा ना तो आंसर इसी को लिखकर आना है। तो चलिए अब हम लोग आंसर को समझेंगे, इंग्लिश मीडियम वाले भी समझिएगा, ठीक है। आप लोग को नोट्स तो इंग्लिश में दिया गया लेकिन हिंदी में समझिए कि 1990 की बात करते हैं, 1990 में बात करते हैं कि अगस्त में इराक ने कुवैत पर हमला किया। याद रखिएगा 1990 में इराक जो है वो कुवैत पर अटैक किया, उसने बड़ी तेजी से कुवैत पर कब्जा भी कर लिया। नंबर पॉइंट वन आप लोगों को आसानी समझ में आ गया कि ये खेल है 1990 का। 1990 में जो है अगस्त महीना में इराक जो है कुवैत पर अटैक करता है और बड़ी तेजी के साथ कुवैत पर कब्जा भी कर लेता है। दूसरा पॉइंट आप लोग देख सकते हैं क्या लिखा गया है, इराक को समझाने बुझाने की तमाम राजनीतिक जो कोशिशें हैं जब असफल रही तो संयुक्त राष्ट्र संघ ने कुवैत को मुक्त कराने के लिए बल प्रयोग का जो है अनुमति दे दिया। आप सही पता है संयुक्त राष्ट्र संघ ने जो है, संयुक्त राष्ट्र संघ को भी अच्छे से करके जाइए, यहाँ पांच महाशक्ति है, ठीक है। तो कुवैत को मुक्त कराने के लिए बल प्रयोग का जो है अनुमति दे दिया। पॉइंट थ्री आप लोग देख सकते हैं क्या लिखा गया है, अमेरिका भी मध्य पूर्व में इराक के बढ़ते वर्चस्व तथा उसके रासायनिक जो है हथियारों को लेकर परेशान था, ठीक है, क्योंकि जो है इराक जो है बहुत पावरफुल हो रहा था धीरे धीरे, ये अमेरिका के लिए टेंशन का बात था, ठीक है। उसने इसे एक अच्छा मौका समझा। संयुक्त राष्ट्र संघ के इस सैनिक अभियान को क्या नाम दिया गया, ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म, ठीक है, कहा जाता है, जो बहुत हद तक अमेरिकी सैन्य अभियान ही था, ठीक है। आप सही पता है ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म जो है संयुक्त राष्ट्र संघ ने अनुमति दिया था, लेकिन इसमें सबसे ज्यादा अगर किसी का सेना था तो अमेरिका का था, ठीक है, याद रखिएगा, इसे कहा गया ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म। तो अगर ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म पूछे तो यही लिखना है, और अमेरिका ने जो है इराक पर क्यों अटैक किया यह भी लिखना है, प्रथम खाड़ी युद्ध पूछे तो यही लिखना है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट पॉइंट देख सकते हैं, पॉइंट नंबर फोर, सोवियत के पतन के बाद, यानी सोवियत संघ जब था, ठीक है, जब शीत युद्ध चल रहा था, कोल्ड वार चल रही थी, तब दो महाशक्ति था, लेकिन एक जो है महाशक्ति सोवियत संघ, उनका पतन होने के बाद अमेरिका विश्व में अपने वर्चस्व को स्थापित करने का मौका देख ही रहा था, ठीक है, पूरा दुनिया को दिखाना चाहता था कि एक ही महाशक्ति है, वो संयुक्त राज्य अमेरिका है, और यही सबसे अच्छा प्लेटफॉर्म था पूरा दुनिया को दिखाने के लिए, ठीक है। तो इराक को पराजित करके वो सफल भी होता, पूरा दुनिया को दिखाता है कि एक ही का महाशक्ति है, वो महाशक्ति नाम है संयुक्त राष्ट्र संघ नहीं, संयुक्त राज्य अमेरिका, ठीक है। अमेरिकी राष्ट्रपति जॉर्ज बुश ने इसे नई विश्व व्यवस्था की संज्ञा दी। अगर क्वेश्चन आपसे नई विश्व व्यवस्था भी पूछा ना तो ये क्वेश्चन आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है। अगर आपसे क्वेश्चन में नई विश्व व्यवस्था पूछा जाए तो आप लोग इसी क्वेश्चन को लिखिएगा, यानी एक ही क्वेश्चन के माध्यम से आपको पांच पांच क्वेश्चन समझाया गया, अगर कुछ भी आ जाए इसको लिखकर आना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तब तक इंग्लिश वाले बच्चे इसको आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको कर लीजिएगा, मैंने जो समझाया वही इंग्लिश में आप लोगों को प्रोवाइड किया, ठीक है। आगे बढ़ सकते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 16 की ओर। ये भी करना है, मैंने बताया ना कि क्वेश्चन 15 से हम लोग का जितने भी ऑपरेशन है, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो शुरू हो गया, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 16 आप लोग देख सकते हैं, 9/11 के आतंकवादी हमले तथा उसके प्रभावों का जो है विवरण देना है, या अमेरिका ने अफगानिस्तान पर अटैक क्यों किया, वो 15 नंबर क्वेश्चन आप लोग पता है अमेरिका इराक पर अटैक क्यों किया था। यहां पे क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि अमेरिका जो है अफगानिस्तान पर अटैक क्यों किया था, और वो ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म था, ये ऑपरेशन एंड्यूरिंग फ्रीडम है, ठीक है। ये क्वेश्चन क्या है, ऑपरेशन एंड्यूरिंग फ्रीडम से आप क्या समझते हैं, ठीक है। तो ये याद रखिएगा 9/11 पूछे या अमेरिका अफगानिस्तान पर अटैक क्यों किया या ऑपरेशन इंड्यूरिंग फ्रीडम क्या है, ये तीनों क्वेश्चन यही आंसर आपको लिखकर आना है। तो चलिए अच्छे से इस आंसर को हम लोग समझते हैं कि ऑपरेशन एंड्यूरिंग फ्रीडम क्या है, अब ये जो अमेरिका है अफगानिस्तान पर अटैक क्यों किया, या 9/11 क्या है, ठीक है। तो चलिए अच्छे से इस आंसर को भी हम लोग समझते हैं। पॉइंट नंबर वन, 11 सितंबर 2001 ईस्वी के दिन विभिन्न अरब देशों ने 19 अपहरणकर्ताओं ने उड़ान भरने के चंद मिनट बाद चार अमेरिकी व्यावसायिक विमानों पर कब्जा कर लिया था। चार को जो एरोप्लेन है उस पर कब्जा कर लिया था ये आतंकवादी लोग, ठीक है। कब? 11 सितंबर 2001 को। अपहरणकर्ता जो है इन विमानों को अमेरिका की महत्वपूर्ण इमारतों की सीधे में उड़ाकर ले गए, ठीक है। याद रखिएगा ये चारों जो इंपॉर्टेंट जो विमान था, एरोप्लेन था, उसको अमेरिका के चार बड़े बड़े बिल्डिंग के पास टकराने के लिए लेकर गए, ठीक है। पॉइंट नंबर दो आप लोग देख सकते हैं क्या लिखा गया है।
लिखा गया है दो विमान न्यूयॉर्क स्थित वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के उत्तरी और दक्षिणी टावर से टकराए। जो दो एयरप्लेन है ना, वो अमेरिका में स्थित वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के उत्तरी और दक्षिणी टावर से टकराया। तीसरा जो विमान था वो वर्जीनिया के अर्लिंगटन स्थित पेंटागन से टकराया और पेंटागन में अमेरिकी रक्षा विभाग का मुख्यालय, समझ सकते हैं ना, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो है टारगेट किया था, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट अमेरिका के बिल्डिंग्स को जो है ध्वस्त करने का जो इन लोगों का टारगेट था। और चौथा जो विमान था को अमेरिकी कांग्रेस की मुख्य इमारत से टकराना था, लेकिन वह पेंसिल्वेनिया के एक क्षेत्र में गिर गया। चलिए वहां का जो है सरकार बच गई, नहीं तो अमेरिका कांग्रेस उसी दिन जो है ध्वस्त हो जाता है, ठीक है, क्योंकि वो जो टकराना था वो कांग्रेस के मुख्य इमारत से टकराना था, लेकिन किस्मत अच्छा था वहां के लोगों का, वहां के पॉलिटिक्स के लोगों का, कि वहां जो है खेत में जाके गिर गया, ठीक है। इस हमले को 9/11 कहा जाता है, याद रखिएगा, इस हमले को 9/11 कहा जाता है। अगर आपसे 9/11 क्या है तो आप लोग लिख सकते हैं, और 9/11 आप सही पता है जो अमेरिका में है ना, महीने को पहले लिखा जाता है, डेट को बाद में लिखा जाता है, इसलिए जो है ये 11 सितंबर जो है, देखिए आप लोग 11 सितंबर पीछे है और जो सितंबर महीना नौवां महीना वो आगे है, ठीक है, ये अमेरिका में इसी स्टाइल में लिखा जाता है। अब हम लोग देखेंगे कि आतंकवादी हमले का प्रभाव क्या हुआ। तो इस हमले में लगभग 3000 व्यक्ति मारे गए। कितने हजार व्यक्ति इस हमले में मारे गए? 9/11 घटना में लगभग 3000 व्यक्ति मारे गए। अमेरिका में 3000 व्यक्ति बहुत ज्यादा होता है, ठीक है, क्योंकि अमेरिका में उतना जनसंख्या नहीं है। अमेरिकियों के लिए यह दिल दहला देने वाला अनुभव था, ठीक है, सबसे बड़ा टेररिस्ट अटैक था ये। चलिए अब लोग, हम लोग अब नेक्स्ट पॉइंट देख सकते हैं। आतंकवादी हमले का दूसरा जो पॉइंट है वो क्या है कि अमेरिकी जो जमीन पर यह अब तक का, अमेरिकी जमीन पर यह अब तक का सबसे गंभीर हमला था। इससे भयंकर अटैक आज तक अमेरिका नहीं देखा था। इससे जान माल की जो है अपार हानि हुई थी, बहुत बड़ा नुकसान हुआ था अमेरिका को, जान भी बहुत सारा गया था और बहुत सारा अपार माल की भी क्षति हुई थी। अमेरिका सन 1776 ईस्वी में एक स्वतंत्र देश बना था और तब से उसने इतना बड़ा हमला अपने जीवन में कभी देखा नहीं था। आगे पॉइंट नंबर थ्री आप लोग देख सकते हैं क्या लिखा गया है कि अमेरिका द्वारा जवाबी जवाबी कार्रवाई दिया गया। तो इस ऑपरेशन का नाम है ऑपरेशन इंड्यूरिंग फ्रीडम। अब आप लोग ऑपरेशन इंड्यूरिंग फ्रीडम भी पूछे तो आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है। तो ऑपरेशन इंड्यूरिंग फ्रीडम क्या है, पॉइंट नंबर वन देखेंगे कि आतंकवाद के विरुद्ध विश्वव्यापी युद्ध के अंग के रूप में ऑपरेशन इंड्यूरिंग फ्रीडम चलाया गया। अब अमेरिका तो मार खाने वाला देश नहीं है, मार खाया है तो अब जो है ईंट का जवाब पत्थर से देगा और ईंट का जवाब जो पत्थर दिया उसी फ्रीडम का नाम है ऑपरेशन इंड्यूरिंग फ्रीडम। ये एक अभियान था। उसके बाद आप लोग पॉइंट नंबर टू देख सकते हैं क्या लिखा गया है, यह कार्रवाई अल कायदा और अफगानिस्तान के तालिबान शासन के विरुद्ध की गई थी, ठीक है, क्योंकि 9/11 में सबसे खतरनाक रोल जो था वो अल कायदा का था और अफगानिस्तान के तालिबान शासन का था, ठीक है, तो इन्हीं के विरुद्ध में ये ऑपरेशन चलाया गया। और पॉइंट नंबर थ्री आप लोग देख सकते हैं, अमेरिका ने विश्व भर में गिरफ्तारियां की, ठीक है, तालिबान शासन के पांव जल्दी ही उखड़ गए। अमेरिका जब एक्शन लिया ना तो तालिबान के जो शासन है उसका पांव जल्दी ही उखड़ गया और अफगानिस्तान में लोकतंत्र स्थापित हुआ, लेकिन तालिबान और अलकायदा के अवशेष अब भी सक्रिय है। ठीक है, मानते हैं वहां पर लोकतंत्र कायम है, लेकिन वहां पर अब भी आतंकवादी जो है कायम है, उनका अवशेष अभी भी जो है वो सक्रिय है। चलिए इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे आप लोग देख सकते हैं, आप लोग को इंग्लिश में भी प्रोवाइड किया गया, आप लोग तो समझ गए, हिंदी में कहानी की तरह मैंने आप लोग को अच्छे से समझा दिया, बस इंग्लिश में नोट्स प्रोवाइड कर दिया गया, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ठीक है, चलिए ले लिए आप लोग स्क्रीनशॉट। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 17 देख सकते हैं। अब नेक्स्ट ऑपरेशन क्या है, ये है 2003 में इराक पर अमेरिकी आक्रमण का उल्लेख। या द्वितीय खाड़ी युद्ध क्या था, फर्स्ट गल्फ वार हम लोग देख लिए, अब सेकंड गल्फ वार क्या था ये आप लोग को देखना है। और ये क्वेश्चन है, संयुक्त राज्य अमेरिका ने 2003 में इराक के विरुद्ध युद्ध क्यों किया, इसे कहते हैं ऑपरेशन इराकी फ्रीडम। अब हम लोग ऑपरेशन इराकी फ्रीडम क्या था वो भी अच्छे से देखने वाले हैं। तो चलिए एक एक पॉइंट हम लोग देखते हैं। ये बात करते हैं सन 2003 में, ठीक है, सन 2003 में 19 मार्च को अमेरिका ने ऑपरेशन इराकी फ्रीडम के कूटनाम से इराक पर सैन्य हमला किया। ये ऑपरेशन का नाम था ऑपरेशन इराकी फ्रीडम। आप सही पता है अमेरिका इराक पे अटैक किया था 2003 में। अमेरिकी अगुवाई वाले आकांक्षियों के महाजोट, ठीक है, में 40 से ज्यादा देश शामिल हुए। पॉइंट नंबर 2 आप लोग देख सकते हैं क्या लिखा गया है, संयुक्त राष्ट्र संघ ने इराक पर इस हमले की अनुमति नहीं दी थी, जबकि जो संयुक्त राष्ट्र संघ है ना वो इराक पर ये हमले का अनुमति जो है नहीं दिया था। दिखावे के लिए कहा गया कि सामूहिक संहार के हथियार बनाने से रोकने के लिए इराक पर हमला किया गया, ठीक है, क्योंकि इराक जो है एक से एक खतरनाक हथियार बना रहा था, इससे अमेरिका टेंशन में आ गया था, इसलिए अमेरिका ने अपने सूझबूझ के साथ इराक पर अटैक कर दिया। परंतु इराक में सामूहिक संहार के हथियारों की मौजूदगी के कोई प्रमाण अभी तक मिला नहीं है, ठीक है, ये अमेरिका जानबूझ के ही अटैक किया था। आगे देख सकते हैं पॉइंट थ्री में क्या लिखा गया है, वस्तुतः इराक पर अमेरिकी हमले का मूल जो मकसद था वो इराक के तेल जो है, इराक के तेल भंडार पर नियंत्रण करना यानी कंट्रोल करना, क्योंकि इराक में तेल मिलता है सही पता है, उस तेल पर कब्जा करना चाहता था अमेरिका, ठीक है, और इराक में अमेरिका की मनपसंद सरकार कायम करना था, ठीक है। अगर अमेरिका इराक पे अटैक नहीं करता तो इराक काबू में नहीं आता और अमेरिका की मनपसंद सरकार वहां कायम नहीं होता, तो समझ रहे हैं ना, अमेरिका का मेन मकसद था वहां का जो तेल है उसको हासिल करना। पॉइंट फोर आप लोग देख सकते हैं क्या लिखा गया है, सद्दाम हुसैन, ठीक है, सद्दाम हुसैन की सरकार तो चंद रोज में जाती रही, लेकिन इराक को शांत कर पाने में अमेरिका सफल नहीं हो सका। इराक में अमेरिका के खिलाफ एक पूर्णव्यापी विद्रोह भड़क उठा, ठीक है। आगे देख सकते हैं पॉइंट फाइव क्या है, ये लास्ट पॉइंट है, क्योंकि ये तीन मार्क्स या पांच मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए पांच पॉइंट में मैंने आंसर दिया कि अमेरिका में इसमें तीन हजार सैनिक इस युद्ध में मारे गए थे, जबकि इराक के सैनिक जो है कहीं ज्यादा बड़ी संख्या में मारे गए थे। अमेरिका में मात्र जो है अमेरिका के तीन हजार सैनिक जो है मारे गए थे, लेकिन इराक के ना बहुत ज्यादा सैनिक मारे गए थे। लगभग एक अनुमान के अनुसार अमेरिका, अमेरिकी हमले के बाद लगभग पचास हजार नागरिक जो है मारे गए थे, ठीक है।
और एक महत्वपूर्ण अर्थ में इराक पर अमेरिकी हमला सैन्य और राजनीतिक धरातल पर असफल सिद्ध हुआ। तो ये आप लोग समझ गए हैं, ठीक है। तो मैंने तीन ऑपरेशन आप लोगों को क्लियर कर दिया। इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे आप लोग जो है सेकंड वर्ल्ड गुल्फ वार क्या है मैंने हिंदी में समझा दिया, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, ले लिए। चलिए पांच पॉइंट है, पांचों पॉइंट ले लीजिए। चलिए आगे बढ़ सकते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की और क्वेश्चन नंबर 18, ये भी एक ऑपरेशन है। ऑपरेशन ब्लू स्टार क्या था और इसके क्या परिणाम सामने आए, अच्छे से समझिएगा। अब हम लोग बात करते हैं ऑपरेशन ब्लू स्टार, ठीक है। बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे ऑपरेशन। अगर ये क्वेश्चन आपको कल देखने को मिलेंगे तो आप लोग जो है आसानी से, मैंने आज आप लोगों को समझाया तो आप लोग लिख भी लीजिएगा, ठीक है। तो अगर कल आप लोग पढ़ के नहीं जाते, डायरेक्ट आप लोग ऑपरेशन ऑपरेशन देख लेते हैं तो क्या हाल होता है आप लोग समझ सकते हैं। तो इसलिए मैंने जितने भी इंपॉर्टेंट जो है वो ऑपरेशन को इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों के बीच में प्रोवाइड कर रहा हूं, ठीक है। बाकी आप लोग अपने स्तर से किसी भी टाइप का जो कमी मत रखिएगा, क्योंकि लास्ट एग्जाम है, आशा करते हैं आप लोग फोड़ कर आइएगा, ठीक है। तो ये जो ऑपरेशन है ऑपरेशन ब्लू स्टार क्या था और इसके क्या परिणाम हुए, तो what was operation blue star and what were its result. Blue star क्या है वो भी लिखना है और इसका प्रभाव, इसका रिजल्ट क्या हुआ ये भी लिखना है। तो चलिए अच्छे से समझते हैं। उग्रवादियों ने अमृतसर स्थित सिखों के तीर्थ स्वर्ण मंदिर में अपना मुख्यालय बनाया। कौन सा मंदिर पर आप समझते हैं, गोल्डन मंदिर जो है स्वर्ण मंदिर पर अपना मुख्यालय बना लिया और स्वर्ण मंदिर एक हथियारबंद किले में तब्दील हो गया। यहां पर समझ सकते हैं सब हथियार लेकर जो है एकजुट हो गए। उन्नीस सौ चौरासी की बात करते हैं, 1984 के जो है जून महीना में भारत सरकार ने ऑपरेशन ब्लू स्टार चलाया है। तो ये जो ऑपरेशन ब्लू स्टार है ना, ये कोई अमेरिका सेना का नहीं है, ये भारत सरकार का है, भारतीय सेना द्वारा चलाया गया था। तो उन्नीस सौ चौरासी के जून महीना में भारत सरकार ने ऑपरेशन ब्लू स्टार चलाया। यह स्वर्ण मंदिर में, कौन सा मंदिर में, स्वर्ण मंदिर में की गई सैन्य कार्रवाई का कूट नाम था। इस सैन्य अभियान में सरकार ने उग्रवादियों, क्या लिखा गया, इस यह स्वर्ण मंदिर में की गई सैन्य कार्रवाई का कूटनाम था। इस सैन्य अभियान में सरकार ने उग्रवादियों को तो सफलतापूर्वक मार भगाया, ठीक है, सफलतापूर्वक जो है मार भगाया, लेकिन सैन्य कार्रवाई से ऐतिहासिक स्वर्ण मंदिर को क्षति भी पहुंची। और ये जो गोल्डन टेम्पल है इसको नुकसान भी पहुंचा। तो इससे सबसे ज्यादा जो है कौन भड़क सकते हैं, सिख, ठीक है। तो इससे सिखों की भावनाओं को गहरी चोट लगी और भारत और भारत से बाहर बसे अधिकतर सिखों ने सैन्य अभियान को अपने धर्म विश्वास पर हमला माना। क्योंकि गोल्डन टेम्पल पर अटैक किया गया तो इससे सिख समुदाय जो है वो भड़क गए थे और खाली भारत के ही सिख नहीं, अगल बगल जितने भी देश के सिख है वो भड़क गए थे। इन बातों से उग्रवादियों और चरमपंथी समूहों को और बल मिला, उकसा दिया गया। उग्रवादी के द्वारा चमर, जो चरमपंथी के द्वारा जो समूह है वो सिखों को जो है और ज्यादा उकसा दिया, ठीक है। उसके बाद क्या क्या हुआ आप लोग देख सकते हैं, बहुत बड़ा घटना घट गया।
कुछ और त्रासदी घटनाओं ने पंजाब की समस्या को एक जटिल रास्ते पर ला खड़ा किया। और आप सभी समझते हैं पंजाब में सबसे ज्यादा सिख समुदाय के लोग हैं। प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की 31 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी के दिन उनके आवास के बाहर उन्हीं के अंगरक्षकों ने हत्या कर दी। ठीक है, आप सभी समझ सकते हैं भारत के पहली महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की हत्या हो गई। कब? 31 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी के दिन। ठीक है, उन्हीं के घर के बाहर उन्हीं के बॉडीगार्ड्स के द्वारा जो है हत्या कर दी गई। ये जो अंगरक्षक थे, ये जो बॉडीगार्ड्स थे, ये सिख समुदाय के थे और ऑपरेशन ब्लू स्टार का बदला लेना चाहते थे और बदला ले भी लिया। एक तरफ पूरा देश इस घटना से शोक संतप्त था, पूरा देश जो है वो जो है शोक मना रहा था, पूरा दुख में था, क्योंकि जो भारत की महिला प्रधानमंत्री थी वो अब हमारे बीच में नहीं रही थी, तो पूरा जो भारत है वो शोक मना रहा था। तो दूसरी तरफ दिल्ली सहित उत्तर भारत के कई हिस्सों में सिख समुदाय के विरुद्ध हिंसा भड़क उठी। अब क्या हो गया, क्योंकि ये जो है ये सिख थे बॉडीगार्ड्स, तो पूरा सिख समुदाय के विरुद्ध में क्या हो गया, हंगामा हो गया। क्यों ना हो, क्योंकि भारत की महिला प्रधानमंत्री थी। ठीक है, उसके बाद देख सकते हैं लिखा गया यह हिंसा कई हफ्तों तक जारी रही। 2000 से ज्यादा की तादाद में सिख दिल्ली में मारे गए। 2000 से भी ज्यादा जो सिख है वो दिल्ली में मारे गए। देश की राजधानी दिल्ली इस हिंसा में सबसे ज्यादा प्रभावित हुई और ये जो हिंसा है सबसे ज्यादा अगर किसी को प्रभाव पड़ा तो दिल्ली, ठीक है, जो भारत की राजधानी, ठीक है। कानपुर, बोकारो, बोकारो आप समझ सकते हैं झारखंड, बहुत सारे बच्चे बोकारो से देख रहे हैं। बोकारो और चास जैसे जो है देश के कई जगहों पर सैकड़ों सिख मारे गए, ठीक है। झारखंड में आप लोग देख सकते हैं बोकारो और चास का नाम आया, ठीक है। तो बोकारो और चास जैसे देश के कई जगहों पर सैकड़ों सिख जो है मारे गए। कई सिख परिवारों में कोई भी पुरुष नहीं बचा, ठीक है। तो कितना बड़ा ये देख सकते हैं प्रभाव पड़ा, ठीक है। चलिए इंग्लिश मीडियम वाले आप लोग आंसर को स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जो मैंने हिंदी में समझाया वही आप लोग को इंग्लिश में प्रोवाइड किया, तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। चलिए हो गया क्लियर। आगे बढ़ सकते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 19 की ओर। क्वेश्चन 19 आप लोग देख सकते हैं श्वेत क्रांति। श्वेत क्रांति जो है या इस श्वेत क्रांति को ऑपरेशन जो है फ्लड कहा जाता है, ठीक है। तो इस ऑपरेशन को भी देख लीजिए, ऑपरेशन फ्लड क्या है या श्वेत क्रांति क्या है, यह भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो श्वेत क्रांति यानी व्हाइट रेवोल्यूशन या ऑपरेशन फ्लड क्या है, चलिए एक एक पॉइंट हम लोग समझते हैं। श्वेत क्रांति यानी व्हाइट रेवोल्यूशन का जो संबंध है वो डेयरी क्षेत्र से, किससे है, डेयरी प्रोडक्ट से, ठीक है। सफेद क्रांति या श्वेत क्रांति जिसे ऑपरेशन फ्लड के नाम से जाना जाता है, 1970 के दशक में भारत को दूध उत्पादन में आत्मनिर्भर बनाने के लिए शुरू किया गया था। यानी श्वेत क्रांति किससे जुड़ा हुआ है, दूध से, ठीक है। यानी दूध उत्पादन में जो वृद्धि देखने को मिली उसे श्वेत क्रांति के नाम से जाना जाता है। आगे देख सकते हैं पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट क्या लिखा गया है, डॉक्टर वर्गीज कुरियन को भारत में श्वेत क्रांति का जनक के रूप में माना जाता है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि श्वेत क्रांति का जनक कौन है तो डॉक्टर वर्गीज कुरियन है, ठीक है। आगे पॉइंट आप लोग देख सकते हैं, पॉइंट थ्री में क्या लिखा गया है कि वर्तमान में भारत विश्व का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादक देश है, ठीक है। सबसे ज्यादा दूध उत्पादन कहां होती है, भारत में होती है पूरे विश्व में, ठीक है। ऑपरेशन फ्लड ने डेयरी किसानों के क्षेत्र में दूध उत्पादन पर स्वायत्तता दी, ठीक है। आगे पॉइंट आप लोग देख सकते हैं क्या लिखा गया है, भारत में 700 से अधिक कस्बों और शहरों को राष्ट्रीय दूध ग्रिड से जोड़ दिया गया और जो दूध उत्पादक और उपभोक्ताओं के बीच की खाई को पाटता है, ठीक है। आगे पॉइंट आप लोग देख सकते हैं, नेक्स्ट पॉइंट में क्या लिखा गया, यह भारत सरकार द्वारा क्रांतिकारी पहल थी। क्या थी? क्रांतिकारी पहल थी, जिसने उपभोक्ताओं को भारत के विभिन्न दूध उत्पादकों और विक्रेताओं को प्रदान किया। श्वेत क्रांति बहुत फायदेमंद थी और दूध के ठोस आयात को समाप्त कर दिया गया और इससे डेयरी जो है बुनियादी ढांचे में सुधार हुआ। और नेक्स्ट पॉइंट आप लोग देख सकते हैं, लास्ट पॉइंट क्या लिखा गया, राष्ट्रीय दुग्ध दिवस हर साल 26 नवंबर को पूरे देश में मनाया जाता है, ठीक है। राष्ट्रीय दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है? 26 नवंबर को पूरे देश में मनाया जाता है और हर साल जून के पहले दिन को विश्व दुग्ध दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। यानी एक देश वाला भी देख सकते हैं और एक पूरा विश्व वाला भी आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्रालय ने भी आनंद में राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड परिसर में गोपाल रत्न पुरस्कार शुरू करने की घोषणा की। तो श्वेत क्रांति भी आप लोग का क्लियर हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट जो है आप लोग देख सकते हैं, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे आप लोग इसको जो है स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैंने जो हिंदी में समझाया वही आप लोग को दे दिया, ठीक है। चलिए आज का लास्ट और अंतिम क्वेश्चन देख सकते हैं, हरित क्रांति। यहां से क्वेश्चन आते हैं कि हरित क्रांति क्या है, और आप लोग एक क्रांति और नाम सुन लीजिए, संपूर्ण क्रांति भी देख कर जाइएगा, ठीक है। संपूर्ण क्रांति जो है टोटल रेवोल्यूशन क्या है वो आप लोग अपने स्तर से कर लीजिएगा। और भी बहुत सारे क्वेश्चन है जैसे बॉम्बे योजना, मार्शल योजना, कामराज योजना, ये सारे क्वेश्चन आप लोग देख के जाइएगा। जितने भी देश है उनके साथ भारत का रिश्ता कैसा है, जैसे अमेरिका के साथ भारत का रिलेशनशिप कैसा है, रूस के साथ कैसा है, चीन के साथ कैसा है, पाकिस्तान के साथ कैसा है, श्रीलंका के साथ कैसा है, बांग्लादेश के साथ कैसा है, ऐसा रिलेशन आपसे पूछा जाएगा कि भारत और श्रीलंका के जो है बीच में रिश्ता अभी कैसा है, ठीक है। तो सब जो है भारत के आसपास के पड़ोसी देशों के साथ भारत का जो है रिश्ता को देखकर जाइएगा। और जो इंपॉर्टेंट युद्ध लड़ी थी ना भारत ने, भारत के साथ चीन का युद्ध हुआ था वो आ सकता है, भारत के साथ जो पाकिस्तान का युद्ध हुआ था वो आ सकता है। ये सारे क्वेश्चंस आपको देखकर जाना है, ठीक है। तो चलिए आज का लास्ट और इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20 जो है हरित क्रांति, ठीक है। तो भारत में हरित क्रांति पर एक निबंध लिखे। तो हरित क्रांति से कुछ भी क्वेश्चन आ सकता है, हरित क्रांति का सकारात्मक प्रभाव को लिखने आ सकता है और नकारात्मक को भी आ सकता है। तो इसी वीडियो के माध्यम से, इसी क्वेश्चन के माध्यम से मैंने पूरा लंबा क्वेश्चंस का आंसर दे दिया है, जिससे कुछ भी आ जाए आप लोग हरित क्रांति से क्वेश्चन को छोड़कर नहीं आइएगा। तो चलिए आसानी से हम लोग समझते हैं ये ग्रीन रेवोल्यूशन क्या थी। तो हरित क्रांति का जो अर्थ है या उद्देश्य, जैविक प्रौद्योगिकी, आधुनिक संयंत्रों, सिंचाई की सुविधा आदि में विकास के कारण कृषि उत्पादन में आश्चर्यजनक वृद्धि को हरित क्रांति की संज्ञा दी गई, ठीक है। देखिए सबसे ज्यादा न्यू न्यू टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया, न्यू न्यू मशीनों का इस्तेमाल किया गया और सिंचाई में अभूतपूर्व जो वृद्धि देखने को मिली उसे ही ग्रीन रेवोल्यूशन का जो है नाम दिया गया, हरित क्रांति का नाम दिया गया। आप लोग कमेंट बताइएगा हरित क्रांति के जनक का नाम क्या है, ठीक है। हरित क्रांति के जो जनक है वो कौन है, आप लोग कमेंट बताइएगा, ठीक है। और ये जो क्वेश्चन में देख सकते हैं आप जो है भारत सरकार, कौन सरकार, भारत सरकार ने खाद्य सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए कृषि की एक नई रणनीति अपनाई, एक नया जो है प्लान सोचा। इस नीति के तहत सरकार ने उच्च गुणवत्ता वाले बीज, उर्वरक, कीटनाशक और बेहतर सिंचाई सुविधा बड़े अनुदानित मूल्य पर मुहैया कराना शुरू कर दिया, ठीक है। क्योंकि जान सकते हैं भारत को अगर जो है मजबूती प्रदान कर सकता है तो भारत के किसान और कृषि, ठीक है, कृषि पर हम लोग बहुत डिपेंड है, ठीक है। तो कृषि सिस्टम को जो है बहुत ज्यादा मजबूती देने के लिए एक से एक चीज, अच्छी क्वालिटी की जो बीज है, अच्छी जो क्वालिटी की जो उर्वरक है, कीटनाशक दवाइयां है, वो जो है कम कीमत पर जो है सरकार की तरफ से जो है देने लगा, ठीक है। और साथ ही सरकार ने इस बात की भी गारंटी दी कि उपज को एक निर्धारित मूल्य पर खरीद लिया जाएगा। टेंशन मत लीजिए, जो भी आप लोग फसल उगा रहे हैं वो फसल जो है सरकार आपसे खरीद भी लेगी। इसे ही हरित क्रांति का संज्ञा दिया गया। अगर सिंपल में दो नंबर का, तीन नंबर का पूछे हरित क्रांति से आप क्या समझते हैं, ये लिख सकते हैं। अगर आपसे हरित क्रांति का सकारात्मक परिणाम पूछे, नकारात्मक परिणाम, तो आप लोग वीडियो में बने रहिए। अब मैं आप लोग को हरित क्रांति के सकारात्मक परिणाम बताता हूं, ठीक है। सकारात्मक परिणाम मैं आप लोगों को बताता हूं। चलिए एक एक करके हम लोग सकारात्मक परिणाम को देखेंगे। तो सकारात्मक परिणाम क्या हुआ देख सकते हैं। पहला पॉइंट, हरित क्रांति से किसान जो है अधिक गेहूं तथा चावल उत्पन्न करने में समर्थ हुए। पहला पॉइंट आप लोग देख सकते हैं कि हरित क्रांति से सबसे ज्यादा गेहूं उत्पादन ज्यादा हुआ, ठीक है, और चावल, ठीक है, लेकिन सबसे ज्यादा गेहूं। किसानों के पास अब बाजार में बेचने के लिए काफी अनाज जो है वो उपलब्ध हो गया। साथ ही किसानों के जीवन स्तर भी सुधर गया, ठीक है। ये जो हरित क्रांति के फलस्वरूप जो है किसानों का लाइफ स्टाइल थोड़ा सा सुधर गया। नेक्स्ट पॉइंट देख सकते हैं क्या लिखा गया, हरित क्रांति के कारण, हरित क्रांति के कारण कृषि में मझोले दर्जे के किसानों यानी मध्यम श्रेणी के भूस्वामित्व वाले किसानों का जो है उद्धार हुआ। उन्हें कृषि पद्धति में आए बदलावों से बहुत ज्यादा फायदा हुआ। देश के अनेक हिस्सों में यह प्रभावशाली बनकर उभरा। कौन? जो मध्यम दर्जे के जो किसान थे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देख सकते हैं, पॉइंट नंबर थ्री क्या लिखा गया है, खाद्यान्नों के उत्पादन एवं उत्पादकता में भारी वृद्धि देखने को मिली। खाद्यान्नों के आयात जो है वो समाप्त हो गया। पॉइंट नंबर फाइव, सार्वजनिक जो सर्वाधिक लाभ जो है वो कौन से फसल को देखने को मिला, तो जो हरित क्रांति में सबसे ज्यादा अगर लाभ देखने को मिला वो गेहूं का, ठीक है। छह गुना जो है वृद्धि हुआ गेहूं के उत्पादन में, लगभग छह गुना उत्पादन जो है हरित क्रांति के माध्यम से देखने को मिला। पॉइंट नंबर फाइव जो है सिक्स आप लोग देख सकते हैं, खाद्य सुरक्षा की अवधारणा को बल मिली और राष्ट्रीय आय में वृद्धि देखने को मिली, राष्ट्रीय इनकम में सबसे ज्यादा वृद्धि देखने को मिली, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट आप लोग देख सकते हैं, पॉइंट नंबर आठ क्या लिखा गया, हरित क्रांति का सर्वाधिक प्रभाव जो है वो किस राज्य में देखने को मिली, पंजाब और हरियाणा में देखने को मिली, ठीक है। इन राज्यों में कृषि विकास एक प्रतिष्ठित और उच्च स्तर पर पहुंच चुका है और इन राज्यों में सबसे अधिक प्रभावित फसल जो है गेहूं है। सबसे ज्यादा प्रभावित फसल का नाम है गेहूं। आंध्र प्रदेश एवं तमिलनाडु में चावल की खेती में भी अभूतपूर्व जो है वृद्धि देखने को मिली, यानी गेहूं सबसे ज्यादा कहां, पंजाब और हरियाणा में, और चावल आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में देखने को मिली। चलिए अब हम लोग पॉजिटिव तो देख लिया, अब हम लोग नेगेटिव पॉइंट्स को देखेंगे कि हरित क्रांति से क्या-क्या नेगेटिव चीज देखने को मिली। तो याद रखिएगा हरित क्रांति के नकारात्मक परिणाम जो निम्नलिखित है। पहला पॉइंट आप लोग देख सकते हैं, क्या लिखा गया है कि हरित क्रांति से धनी किसानों और बड़े भूस्वामियों को सबसे ज्यादा फायदा हुआ। इस क्रांति का सबसे जो बुरा परिणाम हुआ ना, सबसे जो नकारात्मक प्रभाव था वो हुआ कि गरीब किसानों जो है, जो गरीब किसान है, गरीब किसानों और भूस्वामियों के बीच का जो अंतर है वो मुखर हो उठा है। यानी हरित क्रांति का सबसे ज्यादा प्रभाव देखने को मिला, सबसे ज्यादा फायदा हुआ अमीर दर्जे के किसान को, गरीब किसानों को उतना फायदा नहीं मिला, ना के बराबर मिला, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट आप लोग देख सकते हैं, पॉइंट नंबर टू क्या लिखा गया है, इससे समाज के विभिन्न वर्गों और देश के अलग अलग इलाकों के बीच ध्रुवीकरण तेज हो गया, क्योंकि पंजाब है, हरियाणा है और पश्चिमी उत्तर प्रदेश जैसे इलाके कृषि के लिहाज से समृद्ध हो गया, पावरफुल हो गया, जबकि बाकी जो इलाके हैं वो खेती के मामले में पिछड़ गए, ठीक है। पॉइंट नंबर थ्री आप लोग देख सकते हैं, इसका जो प्रभाव है सिर्फ गेहूं जैसी फसल पर ही हुआ, बाकी फसल पर उतना प्रभाव देखने को नहीं मिला, ठीक है। लिखिएगा कि सबसे ज्यादा हरित क्रांति में प्रभाव जो हुआ वो गेहूं पर देखने को मिला, बाकी फसल पर कोई उतना ज्यादा जो है वृद्धि देखने को नहीं मिला। लास्ट पॉइंट आप लोग देख सकते हैं, पॉइंट नंबर फोर क्या लिखा गया कि रासायनिक उर्वरकों एवं कीटनाशकों के अधिक प्रयोग के कारण मृदा लवणीकरण, भौमजल प्रदूषण, पोषण असंतुलन, नए कीटों व रोगों का प्रकोप तथा पर्यावरण समस्या भी उत्पन्न हो गई, क्योंकि सबसे ज्यादा केमिकल का यूज किया गया, केमिकल खाद का यूज किया गया, तो इससे ज्यादा जो है ये सब चीज जो है देखने को मिला। ये था दोस्तों नकारात्मक, सकारात्मक और हरित क्रांति क्या है, यानी हरित क्रांति से कुछ भी क्वेश्चन है आप लोग नहीं छोड़िएगा, ठीक है। इंग्लिश मीडियम वाले देख सकते हैं। अच्छा, आप लोगों का खाली नेगेटिव वाला आ गया ना, तो टेंशन मत लीजिए, मैं स्क्रीन पे आप लोगों को दे दूंगा पॉजिटिव और हरित क्रांति क्या है, ये नेगेटिव चीज है, ठीक है। नेगेटिव को लिख लीजिए और मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर दे रहा हूं, ठीक है। बस आप लोग इस वीडियो को जमकर लाइक कीजिए और सारे दोस्तों भी शेयर कीजिए, ठीक है। कोई भी कंजूसी मत कीजिए, क्योंकि आप लोगों के लिए दिन रात मेहनत करके मैं ये वीडियो आप लोगों के बीच में ला पाया हूं, ठीक है। इसको देख कर जाइएगा और मैंने जो जो इंपॉर्टेंट बात बताया, ठीक है, चाहे वो नाटो हो, ठीक है, वार्सा पैक्ट हो, संयुक्त राष्ट्र संघ हो, सबको करके जाइए एकदम अच्छे से। और एक जो मैं आप लोग बता देता हूं, संपूर्ण क्रांति को भी देखकर जाइएगा, बम्बे योजना, कामराज योजना, ये सबको करके जाना है आप लोग को, ठीक है। और भारत के साथ जो देशों का जो रिश्ता है वो कैसा है ये करके जाइएगा, एजेंडा इक्कीस क्या है वो देखकर जाइएगा, ठीक है, देखकर जाना है। गुट निरपेक्ष आंदोलन क्या है वो सब देखकर जाइएगा, ठीक है। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।